Friends, welcome to Pragati Path. My name is Pragati Mishra. ये वीडियो मैंने आप सभी लोगों के लिए बनाया है, आप सभी लोगों की हेल्प करने के लिए। मैंने एक वीडियो बनाया है कॉन्ट्रैक्चुअल KVS इंटरव्यू में क्या क्या पूछते हैं और फॉर्म किस तरीके से फिल करके ले जाना है। ये मैंने एक वीडियो आपके लिए बनाया था। तो इस पर मैं देख रही हूँ कि सभी लोगों को बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स हो रही हैं और आप सभी लोग बहुत ज़्यादा इस वीडियो को देख भी रहे हैं, उसके लिए थैंक्स, बट आप लोगों को प्रॉब्लम भी बहुत ज़्यादा हो रही है। तो मैंने जहाँ तक पॉसिबल हो पाया सभी के आंसर्स दिए हैं, कोई भी नहीं छूटा है यहाँ पे जिसको मैंने कमेंट में रिप्लाई ना किया हो उसकी प्रॉब्लम का। बट फिर भी मैं एक ये वीडियो बनाए दे रही हूँ यहाँ पे, जिससे आप सभी लोगों को जो है आगे कोई प्रॉब्लम ना हो, क्योंकि सभी इंटरव्यू इधर ही हो रहे हैं, तो इसी के लिए है ये। यहाँ पे मैं एक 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 करके जो है जितने भी कमेंट्स हैं उन सबको ले रही हूँ और उनका यहाँ पे आंसर करूँगी, तो आप जितने लोग नए भी हैं उन लोगों को भी समझ में आएगा कि क्या चीज़ है। ठीक है, बेसिकली सबसे पहले आप सब लोगों को जाकर ये वीडियो ज़रूर देख लेना। अगर आप लोग कॉन्ट्रैक्चुअल KVS की तैयारी कर रहे हो या, या फिर आप जो है मेन वाले KVS इंटरव्यू में भी किस तरीके से पूछते हैं उसकी भी तैयारी कर रहे हो, क्योंकि आपका जो है सेम पैटर्न पर दोनों होते हैं आपके, चाहे कॉन्ट्रैक्ट बेस्ड हो या फिर आपका जो मेन वाला KVS होता है ना वो भी अगर हो तब भी आपका इसी तरीके से क्वेश्चन वगैरह पूछते हैं। तो मेरी फोर्थ रैंक आई थी, इसलिए मैंने एक वीडियो बना के आपको समझाने की कोशिश की थी, लेकिन मैंने देखा कि इस पर काफ़ी अच्छा आप लोग जो है रिस्पॉन्स भी दे रहे हो और काफ़ी लोग मतलब हेल्प लेने की कोशिश कर रहे हो इस वीडियो से, तो बहुत अच्छी बात है। तो मुझे भी लगा कि यहाँ पे मैं आप लोगों को कुछ बता देती हूँ। देखिए, ये अर्पिता तिवारी पूछ रही है, मैम फॉर्म तो वहीं ले जाकर सबमिट करना है। तो देखिए अर्पिता, फॉर्म तो वहाँ पे जाके आपको सबमिट करना है, बिल्कुल सही, बट हर एक जगह का देखिए मैंने आपको रिप्लाई भी यहाँ पे किया हुआ है कि आपको ना फॉर्म वहीं पे देना है, लेकिन पूरा नोटिफिकेशन आपको पढ़ लेना चाहिए, क्योंकि एक जगह जहाँ मैंने अप्लाई किया था वहाँ पे उन्होंने जो है आपके फॉर्म को अच्छे तरीके से स्कैन करके उन्होंने अपना गूगल यानी कि जीमेल दिया हुआ था। उन्होंने लिखा हुआ था कि वहाँ पे आपको मेल करना है जाने से पहले, और जाने से पहले की डेट भी दी हुई थी कि इतने ही बजे तक हम लेंगे आपके फॉर्म्स को। तो वो मैंने लाकर सब भर के और पूरा स्कैन करके सेंड तो कर दिया था, बट उसी दिन मेरा लखनऊ में था, तो मैं मैंने मैंने मतलब सेफ साइड के लिए कर दिया था कि मैं वहाँ जाऊँगी तो वहाँ का भी मेरा सही रहे और लखनऊ अगर जाती हूँ तो वहाँ का भी, तो एक ही दिन था दोनों जगह, तो मैंने ये वाला स्किप कर दिया था। बट वो मुझे जो है पहले से जो है जीमेल पे सेंड करना था उनको, तो ये चीज़ आप चेक कर लो। और सब जगह का अलग अलग तरीके से होता है, जैसे कि कई जगह आपसे गूगल फॉर्म भरवाया जाता है, तो कई जगह मैंने गूगल फॉर्म भी भरे थे, पहले से मैंने भर के रख दिए थे कई जगह के कि जो है मतलब जैसे आ, मैं मुझे टाइम मिल पाया तो मैं जा पाऊँगी हर जगह, ठीक है। तो मैंने कई जगह भरा था बट गई मैं दो ही जगह हूँ, तो ये बात है, दोनों जगह मेरा हो गया है। तो आगे बढ़ते हैं, क्या है आपने <laughs> नहीं नहीं ये ना पूछो, वहाँ से जो फॉर्म मिलता है उसमें क्या क्या फिल करना होता है, प्लीज़ रिप्लाई फास्ट, कल ही है इंटरव्यू। तो क्या क्या भरना होता है, जो आपको एप्लीकेशन फॉर्म मिला है ना वो आपको उसी कॉलेज की वेबसाइट से डाउनलोड करना होगा और वहाँ से आप भर लेंगे। देखिए एप्लीकेशन फॉर्म डाउनलोड आप वहीं से करिए, जो आपकी, जो भी आपका स्कूल है ना KVS का, उसका नाम डालो और KVS डालो और गूगल पे सर्च मार लो, पहला लिंक उसी का आ जाएगा, तो जाके वहाँ से आप लोग देख सकते हो आराम से, कोई भी दिक्कत नहीं होगी। और भाई जो भरना क्या होगा, वो जो जो चीज़ें उसमें नाम वगैरह चीज़ें जो लिखी होंगी वही आप भरोगे ना, तो ये मैं कैसे बता सकती हूँ। नीदा कुरैशी का क्वेश्चन था ये। फिर मोहम्मद इमरान, मेरा लखनऊ में दिया है बट रिजल्ट कैसे पता चलेगा मैम? तो देखिए जो KVS की वेबसाइट है उसके आगे जो स्कूल है जिस पर्टिकुलर में आपने दिया है वहाँ पर लिख के आप जो है उस वेबसाइट पे चले जाओ और वेबसाइट में जो नोटिफिकेशन वगैरह ऑल अनाउंसमेंट्स पे जाना, वहाँ पे आपको जो है मिल जाएगा रिज़ल्ट। अगर नहीं आया है तो फिर उनका प्लान होगा कि वो खुद से कॉल करेंगे आपको, अगर आप सेलेक्टेड कैंडिडेट्स हैं तो। तो इंतज़ार मत करो, लेकिन हाँ फ़ोन को अपने ऑन वगैरह रखना, आपको पता चलेगा। देखो सारे सभी लोगों ने इस इसी वीडियो पे सारे आ, कमेंट किए हैं, तो इसीलिए मैंने सोचा ये वाला वीडियो बना देती हूँ। देखिए माई जर्नी माई रोड ने बोला रिजल्ट्स के बारे में बताइए। देखिए अभी मैंने ऑलरेडी बता दिया है माई जर्नी जी, और आप सभी लोग जितने भी लोग ने यहाँ पे कमेंट किया, अगर आप लोगों ने जो है सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को तो प्लीज़ कर दीजिएगा, ऐसे ही आपके आगे हेल्प मैं करती रहूँगी, ठीक है। Can you please tell me if I am applying for junior computer science instructor contract basis in KVS, will they ask me about math, science or Hindi, because I have no knowledge right now about Hindi like you have mentioned about poems and all, though I was a KV student. Oh, acha. Because here in South we don't use Hindi a lot, so should I prepare for those things too? I have two more days left uh, before interview interview, so please guide me how to prepare best for the post of junior computer science. देखिए मैंने आपको रिप्लाई यहाँ पे कर दिया है बहुत अच्छे से, आप अपना रिप्लाई पढ़ लीजिएगा। बाकी लोगों को मैं बता देती हूँ कि computer no for computer instructor post you will not be asked other subjects, other subjects आपसे नहीं पूछे जाएंगे कंप्यूटर इंस्ट्रक्टर पोस्ट पे के लिए अगर आप अप्लाई कर रहे हो।
और आपकी जो कंप्यूटर की बेसिक नॉलेज है, मतलब एट्थ तक या फिर टेंथ तक जितने तक की भी बच्चों को आपको पढ़ाना है तो उतने में जितना भी कंप्यूटर आता है उसकी नॉलेज होनी चाहिए, प्रैक्टिकल एज वेल एज कि आप एक्सप्लेन कर पाओ उनको, ठीक है। तो कॉन्फिडेंस इज़ मैंडेटरी, तो वो चीज़ आपको रखनी ही है। आगे बढ़ते हैं। निकल तो अब भी गया है मैम, अच्छा ये चलो ये तो दूसरा वीडियो था। बाकी ये जो बुक है दो मैंने सजेस्ट करी है UPTET के लिए, ये भी आप देख सकते हो जाके, ठीक है। तो ये दूसरे वीडियो पे था कमेंट, तो उसको स्किप करते हैं। मैम मैं दो ईयर टू सेकेंड ईयर परस्यू कर रही हूँ, बीएड पेपर जून में होने वाला है, मास्टर इन इंग्लिश में कर रही हूँ, तो क्या मैं जा सकती हूँ पीजीटी के लिए? यशिका मल्होत्रा का क्वेश्चन है। तो देखिए जिनका कंप्लीट हो चुका है टीचिंग ट्रेनिंग सिर्फ वही जा सकते हैं। अगर डीएलएड और बीएड अगर आप सेकेंड ईयर में है, फर्स्ट ईयर में है, सेकेंड ईयर लास्ट सेमेस्टर में है, चाहे जो भी हो, आप नहीं जा सकते। और आ, मतलब कि अगर आप कर भी चुके हैं, आपका रिजल्ट नहीं आया, तो ऐसे कैंडिडेट को भी उन्होंने निकाल दिया था, ठीक है। तो हालांकि अगर आप कर चुके हो, रिज़ल्ट ओरिजिनल नहीं आया, फिर भी आप जा सकते हो। उनको अगर वो पूछें तभी रीज़न देना कि हाँ ऐसा ऐसा नहीं आया है और या फिर कॉलेज नहीं दे रहा, जो भी आपका रीज़न है। अगर वो पूछें तब, अपने आप से नहीं जाके आपको कहना है कि मेरा नहीं आया है बताइए हम बैठें कि ना बैठें, ये सब नहीं करिएगा। परवीन मनोज, मैम रिजल्ट कैसे पता चलता है इसका? तो देखिए रिप्लाई आपको मिल चुका है स्कूल के वेबसाइट पे और they will directly call you if you are selected candidate, ठीक है। नेक्स्ट है आ, ये नारायण अनोरिया, मैम मेरा जयपुर में 24 मार्च को है, फॉर्म में लिखा है कि सभी डॉक्यूमेंट्स को अटेस्ट करना है। अब मुझे समझ नहीं आ रहा है कि डॉक्यूमेंट्स को सेल्फ अटेस्ट करना है या नोटिस से अटेस्ट करना है। सेल्फ अटेस्ट करना है सारे डॉक्यूमेंट्स को, ठीक है नरेन। जितने भी लोग यहाँ पे वीडियो देख रहे हैं सेल्फ अटेस्ट करके ज़रूर ले जाएं, अपना साइन कर देना टेढ़ा सा एकदम, डॉक्यूमेंट के ऊपर नहीं कर देना, साइड में आप सभी लोगों को आता ही होगा सेल्फ अटेस्ट करना वैसे, ठीक है। बढ़ते हैं आगे इस क्वेश्चन में। Ma'am please tell me how to apply for the PRT teacher after BTech, BEd is compulsory और नॉट? भाई बीएड या जो भी आपकी टीचिंग ट्रेनिंग होगी वो कंपलसरी है कि आपका कंप्लीट हो। अब बीएड है या फिर आपका जो है जो भी टीचिंग ट्रेनिंग आपने कर रखी है, डीएलएड बीएलएड जो भी कर रखा है वो कंप्लीट होना चाहिए आपका, ठीक। तो केवी में ऐसा नहीं आप अप्लाई कर सकते हो बिना टीचिंग ट्रेनिंग के, ठीक। वो तो सेंट्रल स्कूल्स हैं आपके। सनो सलोनी का था ये question. Kamal Vijay, ma'am question English में पूछे जाते हैं या हिंदी में? देखो मैंने आपको बताया है कि जो है सेकंड जगह में मुझे इंग्लिश में भी पूछा उन्होंने और कहा भी कि क्या आप इंग्लिश में बोल सकते हो या नहीं। इफ़ यू आर कॉन्फिडेंट, अगर आप कॉन्फिडेंट हो तो फिर बोल देना एक दो लाइन, क्या जाता है, है ना। अगर नहीं कॉन्फिडेंट हो तो फंबल मत करना, हिंदी में बोलते रहना, केवल बोल देना कि हाँ मैं मैनेज कर लूँगा, मैं समझ सकता हूँ इंग्लिश, नहीं, आप कोई कमेंट मत करना, कह देना हाँ मैं पढ़ा लूँगा। इसके आगे वो कुछ नहीं पूछेंगे। अगर पूछते हैं तो अगर आप नहीं बोल पाते तो कह देना हाँ मैं बहुत अच्छे से समझ सकता हूँ, एक्सप्लेन भी कर सकता हूँ, और लेकिन यही है कि मैं फ्लुएंट नहीं बोल पाता हूँ, और हिंदी सब जगह वैसे भी कंपलसरी है तो बच्चे समझ जाएंगे अगर मैं हिंदी में भी बात करूँगा तो। ओके कमल विजय। अमृता सेठ, मैम मैं एन आई ओ एस से डी एल एड कर रही हूँ, तो मेरे पास हर सेमेस्टर की मार्कशीट नहीं है, एक ही मार्कशीट है जहाँ सारा मार्क्स लिखा है और एक सर्टिफिकेट है, तो क्या मैं डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में मुझे काट देगा? नहीं काट देगा। आप जाना वहाँ, एक सर्टिफिकेट है, जो भी चीज़ है वो लेके जाना बस। अब देखो क्या लिखा है, खुद से मत बोलना, ठीक है, बस मार्कशीट वेरीफाई होने देना। अगर कर देते हैं तो बहुत अच्छा, ठीक है, बस जाओ ऊ देख लो वहाँ पे क्या करते हैं, वो तो बात की बात है, पहले आप जाकर देखो वहाँ पे। स्वेक्षा राय, स्वेक्षा राय का लंबा चौड़ा कमेंट जिसके बारे में मुझे थोड़ा सा कम नॉलेज है। I have done my graduate with communicative English along with journalism for all the 3 years. For the first 2 years there is mentioned that, uh, mentioned the subject name. Unfortunately for the third year only books names are mentioned in my mark sheet. KV schools are not considering me for the post of TGT English. Kindly suggest me what should I do on the same. Am I eligible for the post or not? Please reply me. देखिए आप वहाँ पे जाके, मैंने ऑल्दो आपको रिप्लाई किया हुआ है यहाँ पे, ठीक है, आप वहाँ पे जाके ज़रूर देख लेना स्वेक्षा कि जो आपकी वेबसाइट है वहाँ से पूरा नोटिफिकेशन डाउनलोड करके एलिजिबिलिटी पहले देख लेना आप। और मुझे थोड़ा सा कम नॉलेज है इस, इस जिस भी ग्रेजुएशन, जहाँ से भी आपने ग्रेजुएशन किया है, ठीक है, जर्नलिज्म या फिर कम्युनिकेटिव इंग्लिश, तो मुझे थोड़ा सा कम नॉलेज है इस बारे में, तो मैं आपको यहाँ पे नहीं सजेस्ट कर पाऊँगी इस चीज़ के लिए, ठीक है, आप देख लेना। बाकी हो सकता है कि दूसरे, जो दूसरा हो आपका कहीं पे भी, वहाँ पे हो सकता है आपको ले लिया जाए, दूसरा मतलब कि भी आप ट्राई कर लो। नेक्स्ट क्या है, भाषा, अच्छा चलो ये तो अलग चीज़ है, ये अलग वीडियो में था। वर्क प्रोफाइल सबसे वर्स्ट है, अच्छा ट्रैवलिंग। फिर देखो क्या है, मैम SUPER TET की एक बुक बताइए, चलो ये हम इनको भी रिप्लाई कर दिया है। बाकी वीडियोस भी आप देख सकते हो जहाँ पे मैंने बुक्स वगैरह सजेस्ट की हैं, ट्रू ही मैंने जो भी मैं यूज़ करती हूँ ये बताया। Ma'am I don't have B A degree with me, I forgot it at my home, अगर मैं कलर्ड फोटो कॉपी निकाल के ले जाऊँ तो चल जाएगा क्या, वो वैलिड होगा? तो रिप्लाई कर दिया है अच्छी तरीके से आपका। एक और सॉर ऋषभ, इन्होंने भी आपका हेल्प करा है यहाँ पे, thank you ऋषभ।
इनको कमेंट करने के लिए। आप जाकर हाँ निकाल लो उसको और लेकर चले जाओ। देखो वहाँ पर ले लें, खुद से मत बोलना कि ये मतलब ओरिजिनल है या फिर नहीं है। उनको खुद डिसाइड करने देना कि उन्हें चूज़ करना है या फिर नहीं। मैम ये लिस्ट कैसे मिलता है? स्कूल की वेबसाइट पे जाकर फिरोज इकबाल, ठीक। कविता प्रजापति, मैम लिस्ट कहाँ पे चेक करते हैं सिलेक्शन की? स्कूल में कविता प्रजापति, रोहित यादव, मैम आपका कितने दिन में रिजल्ट आ गया? देखो फिफ्टीन डेज़ में एक, एक जगह का आ गया था, एक जगह का काफ़ी दिन, दिन लग गया था। तो डिपेंड उन पे करता है कि वो रिजल्ट देंगे भी या नहीं देंगे, या फिर आपको डायरेक्टली कॉल करेंगे। रोनित यादव, ओके। नहीं तो गुज्जर, मैम एक्सपीरियंस नहीं है, फ्रेशर को ले सकते हैं क्या? बिल्कुल ले सकते हैं। कंप्यूटर की को नॉलेज वाले को उन्होंने प्रायोरिटी दी है, ऐसा है, ठीक है। बाकी जो है फ्रेशर को बिल्कुल ले सकते हैं, कॉन्फिडेंस दिखाना वहाँ पे। और बस यही है, CTET आपका क्लियर होना चाहिए और टीचिंग ट्रेनिंग कंप्लीट होनी चाहिए। Ruchi Saini, ma'am online registration हम नहीं कर पाए, अब डेट निकल गई है, क्या आप भर सकते हैं? हाँ जाकर वहाँ देख लो, डेट निकल गई तो अब ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन तो नहीं कर पाओगी देखो रुचि, लेकिन वहाँ पे फॉर्म लेके चले जाओ अगर आसपास में हो स्कूल तो वहाँ ज़रूर ट्राई कर लो जाके, ठीक है। हो सकता है ऐसे ही ले लें। कॉन्ग्रेचुलेशंस बोली हैं रुचि, थैंक्स. मैम मेरा KVS में फोर्थ रैंक आई है, सब्जेक्ट संस्कृत है, तो क्या मेरा हो जाएगा? तो ये डिपेंड करता है संस्कृत की कितनी जगह है उनके पास। अन्नपूर्णा दास, ओके। टीजी संस्कृत में कितने पोस्ट होते हैं? आई कांट गेस, मतलब स्कूल टू स्कूल वेरी करता है। कॉन्ग्रेचुलेशंस भी बोल रहा है अन्नपूर्णा ने, thank you thank you thank you. Shailaja Sharma, thank you ma'am, very informative, thanks. Result कैसे पता चलता है कॉन्ट्रैक्चुअल इंटरव्यू का? प्लीज़ रिप्लाई। मैंने अभी 19 को दिया है, मैंने ऑलरेडी बता दिया। शिवानी मिश्रा, स्कूल की वेबसाइट पे जाओ और वहाँ पे अनाउंसमेंट रहता है ना, ऑल अनाउंसमेंट्स, वहाँ पे देख लेना जाके, शायद उन्होंने पीडीएफ के फॉर्म में निकाल दिया हो। ओ देखो मैम ये कब का रिज़ल्ट है, कौन से डेट को रिलीज़ हुआ है? अब ये तो मैं भूल गई हूँ। देखो क्या रिप्लाई किया है मैंने यहाँ पे। अच्छा देखो पंद्रह दिन में आ गया था, जब भी, भी ये हुआ है, छब्बीस को हुआ है, उसी के आसपास आ गया था। अरे ma'am K V S P R T का प्रिपरेशन करवाइए, ठीक है करवा देंगे। तो ऐसे लिखने की क्या ज़रूरत है आपको? अरे ma'am K V S P R T का करवाइए, समीर सौरभ, ठीक है। Vibhuti Sharma, ma'am K V S contractual teacher के इंटरव्यू का रिज़ल्ट कितने दिन में आता है? अच्छा विभूति, तो जो है मैंने आपको रिप्लाई कर दिया, यही दस पंद्रह दिन में आपका। और कहीं कहीं ये देखो क्या लिखा हुआ है यहाँ पे, मैंने हाँ स्कूल के वेबसाइट पे और they will call you directly if you are selected ठीक है। Saba I have interview after two days for T G T English in K V S यहाँ पे क्या है, तीन कैंडिडेट्स को कॉल किया है interview I am third one what should I prepare for interview and any demo how many vacancies will be there for particular post देखिए, मुझे ये नहीं पता है सबा कितनी होंगी और आप लोगों में से जितने लोगों का भी सेलेक्ट हो जाए ना, वो मुझे ज़रूर बताना कमेंट करके कि सेलेक्ट हुआ था, ठीक है? तो I will be waiting for that बाकी how many vacancies will be there तो ये स्कूल टू स्कूल डिपेंड करता है और जो है एरिया जो आपका है, कितने होंगे उसी चीज़ पे डिपेंड करेगा। ये नहीं बता सकता है कोई भी और इवन वो लोग भी नहीं बताते हैं आपको कि कितनी उनके पास पोस्ट हैं। आपको जाने से पहले क्या पता होता है? नहीं पता होता है इतना ज़्यादा। बाद में ही पता चलता है जब वो लिस्ट निकालें या फिर वो कॉल करके आपको बताएँ कि हाँ आपका हो गया, इतनी इतनी पोस्ट थी। लेकिन हाँ आप अपने एरिया के हिसाब से गैस ज़रूर कर सकते हो कि हाँ यहाँ पे मतलब एक तो ढाई साल से अभी वैकेंसी निकली नहीं है तो आपको मिल सकती है पोस्ट ज़्यादा भी, ठीक है? जैसे यहाँ पे मेरे साइड जो था उसमें अच्छी खासी पोस्ट थी। तो बाकी तो इतने कमेंट हो गए हैं, बाकी भी कमेंट नीचे हैं, सभी का रिस्पांस मैंने कर ही दिया है। CTET मेरे, मैम मेरा ट्वेल्थ रैंक है तो CTET में नाइन्टी सेवन है तो क्या चांस है? देखो ट्वेल्थ रैंक है तो मुझे थोड़ा सा डाउट है, सुनील मंडल, ठीक है? फिरोज मैम कॉल कितने दिनों में करते हैं? देखो मैंने ऑलरेडी बता दिया ये सारी चीज़ें, ठीक। तो बाकी भी आप वीडियो देखते रहो, वीडियो सजेशन ये UPTET के लिए ज़रूरी दो किताबें हैं, CTET के लिए ज़रूरी और KVS के लिए ज़रूरी किताबें और पांच किताबें, ये सारी चीज़ें डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दी हैं, जाके देख लीजिएगा। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा, ठीक है। जितना भी आप लोगों के कमेंट होते हैं मैं सारे पढ़ती हूँ, सारे देखती हूँ, इसलिए कमेंट ज़रूर किया करो आप लोग। कोई भी सजेशन हो तो मुझे ज़रूर बताया करो कि मैं खुद को कैसे इम्प्रूव कर सकती हूँ और क्या चीज़ आपको मतलब इस चैनल पर चाहिए, तो मैं पूरी कोशिश करूँगी ये करने की। बाकी आप सभी लोग अपना ख्याल रखिए, सभी को ऑल द वेरी बेस्ट। सभी लोग कमेंट करके अपना रिजल्ट ज़रूर बताना। All the very best, thanks for watching.